हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shree ji academy में। आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि bteup latest new update क्या आई है। आप सभी ये चिंता में होंगे कि हमारे पेपर कब होंगे। पहले सात जनवरी से अनाउंस कर दिया था कि सात जनवरी से पेपर होंगे, जहाँ तक कि डेट शीट भी आ गई थी, उसमें पूरा आपका शेड्यूल लगा रखा था कि सात जनवरी से बीस तारीख तक सबके पेपर ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन अब जो है, अब सब बता रहे हैं कि सात जनवरी से पेपर नहीं होंगे, सब पोस्टपोन्ड हो गए हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम आपको बताएंगे कि आप सभी के पेपर कब से होंगे, PRACTICALS कब से होंगे, सेशनल एग्ज़ाम कब से होंगे और सेक्शनल नंबर जो है वो कब चढ़ेंगे। तो इस सभी के बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। अगर चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम आपको bteup की सभी जानकारियां देते रहेंगे कि आपके पेपर्स कब से होंगे या आपके जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आप सभी को बताते रहेंगे। तो चलिए बिना समय ख़राब करते हुए वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि आप सभी के पेपर कब से होंगे। पहले आपका था सात जनवरी से होंगे, लेकिन ये अब नहीं रहा, आपके सात जनवरी से पेपर नहीं होंगे, आपके ये पोस्टपोन कर चुके हुए हैं, क्योंकि जो फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चे थे उनका अभी तक एडमिशन हुआ था, दिसंबर की स्टार्टिंग तक उनका एडमिशन हुआ था और फिर उन लोगों को टाइम नहीं मिल पाया, इसलिए आप सभी के जो एग्ज़ाम हैं वो पोस्टपोन्ड हो जाएंगे। और एक और उसका रीज़न है कि आप सभी के जो हैं एग्ज़ाम फॉर्म अभी तक नहीं भरे गए हैं, एडमिट कार्ड नहीं आया है, एनरोलमेंट नंबर नहीं आया है अभी फर्स्ट सेमेस्टर का, तो इतनी जल्दी पेपर नहीं हो पाएंगे, इसलिए आप सभी के जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन कर दिए हैं। आपकी जो डेट शीट है वो नहीं आएगी। अब सवाल ये होता है कि आप सभी के जो PRACTICALS हैं वो पेपर के बाद होंगे या पेपर से पहले होंगे। तो आपकी जो PRACTICALS हैं वो पेपर से पहले ही हो जाएंगे और जो आपके सेशनल नंबर हैं वो आप सभी के चढ़ गए हैं और आपके सेशनल नंबर जो हैं वो चले गए हैं। अब आता है आपका प्रैक्टिकल कब होंगे, तो प्रैक्टिकल आपके एग्ज़ाम से पहले होंगे। जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं, जावेद मुस्तफ़ा जी ने बताया है कि पॉलिटेक्निक विषम सेमेस्टर के प्रैक्टिकल लिखित परीक्षा से पहले होंगे। यदि कुछ विषयों के प्रैक्टिकल नहीं हो पाते हैं तो उनका प्रैक्टिकल लिखित परीक्षा के बाद पूरे किए जाएंगे। अभी डेट जारी होना बाकी है, तो अभी आपका डेट कंफर्म नहीं हुआ है कि आपके प्रैक्टिकल कब से होंगे या एग्ज़ाम कब से होंगे। तो आपका जो ये डिसाइड है कि आपके जो प्रैक्टिकल है वो पेपर से पहले होंगे। तो आप सभी अपनी तैयारी जारी रखिए, आप अपनी तैयारी करते रहिए, क्योंकि अब पाँच दस पंद्रह दिन में ही आपकी डेट शीट नहीं आ जाएगी और आपके पेपर आ जाएंगे। ज़्यादा टाइम नहीं होंगे पोस्टपोन्ड, आपके फरवरी तक आपके पेपर हो जाएंगे। जैसे आपकी फरवरी स्टार्टिंग से आपके पेपर स्टार्ट हो जाएंगे। तो अभी आपके पास बस पंद्रह दिन है, पंद्रह बीस दिन में आपको और तैयारी कर लीजिए, अच्छे से तैयारी कर लीजिए। और आपको कोई भी डाउट हो या कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप इसमें पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में पेस्ट कीजिए, हम आपको ज़रूर बताएंगे अगर कोई भी इंफॉर्मेशन हो। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। THANKS FOR WATCHING this video.